नमस्कार बच्चों, स्वागत है हिंदी साहित्य की कक्षा में। आज हम पढ़ेंगे पाठ नौ, बालिका का परिचय। बालिका का परिचय कविता वात्सल्य प्रेम को दर्शाती हुई माँ की ममता का चित्रण करती है, जो अपनी पुत्री की बाल सुलभ चेष्टाओं और क्रियाकलापों को देखकर माता के हृदय में जो सुखद अनुभूतियाँ उत्पन्न होती हैं, उसका बड़ा ही सुंदर चित्रण इस कविता में किया गया है। इस कविता को लिखा है श्रीमती सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने। सुभद्रा जी का जन्म 16 अगस्त 1904 को इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश के निहालपुर नामक स्थान में हुआ था। लेखन के साथ साथ उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय भूमिका निभाई थी। उनकी प्रमुख रचनाएँ हैं बिखरे मोती, सीधे सादे चित्र, मुकुल, त्रिधारा इत्यादि। बच्चों के लिए लिखी उनकी कविताएँ आज भी विद्यालयों में पढ़ाई जाती हैं। सुभद्रा जी का निधन 15 फरवरी 1948 को हुआ। आइए देखते हैं उनकी कविता बालिका का परिचय और समझते हैं उसके भावार्थ को। यह मेरी गोदी की शोभा, सुख सुहाग की है लाली, शाही शान भिखारिन की है, मनोकामना मतवाली। कवित्री अपनी पुत्री को अपनी गोदी की शोभा और वैवाहिक जीवन की सुखद पूर्णता के रूप में देखती हैं। एक माता के लिए संतान को अपनी गोद में उठाने से जो सुखद अनुभूति होती है, वह अनुपम आनंद देने वाली होती है। यह दृश्य अत्यंत शोभादायक होता है। कवित्री अपनी पुत्री को अपने सुखद वैवाहिक गृहस्थ जीवन की सफलता के रूप में देखती हैं। पुत्री को पाकर कवित्री को ऐसा लगता है मानो किसी भिखारिन को शाही खजाना मिल गया हो। जिस प्रकार किसी भिखारी को भिक्षा में कुछ पैसा या कोई वस्तु मिल जाती है तो उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता। उसके लिए उसका महत्व राजसी शान के समान होता है। वह अपने आप को किसी राजा से कम नहीं मानता और उसकी मनोकामना मतवाली हो जाती है। उसे ऐसा लगता है कि उसे सब कुछ मिल गया है। कहने का अभिप्राय यह है कि धन पाते ही व्यक्ति अपने को सशक्त मानने लगता है। ठीक उसी तरह पुत्री को पाकर कवित्री के मन में भी ऐसे ही गर्व और गौरव का भाव उत्पन्न होता है। अपनी पुत्री को वह अपने लिए सौभाग्यशालिनी मानती हैं, जिसे पाकर उसके हृदय की आकांक्षा पूरी होती है। अपनी पुत्री को देखकर वो अपने जीवन को धन्य समझती हैं।
दीप शिखा है अंधेरे की, घनी घटा की उजियाली। उषा है यह काल भृंग की, है पतझड़ की हरियाली। कहने का अर्थ है कि जिस प्रकार दीपक का प्रकाश अंधकार को मिटाकर रोशनी फैलाता है और घने बादलों के बीच से सूर्य की किरणें उजाला बनकर फैल जाती हैं, उसी प्रकार पुत्री का जन्म कवित्री के जीवन में एक नई रोशनी लेकर आया है। पुत्री के जीवन ने समस्त अंधेरों, विषाद और पीड़ाओं को खत्म कर दिया है और सभी ओर खुशियाँ ही खुशियाँ भर दी हैं। सुभद्रा जी कहती हैं, जिस प्रकार उषा काल होने पर कमल की पंखुड़ियों के बीच भौरा मुक्त होकर प्रकृति में विचरण करने लगता है तथा वातावरण को गुंजायमान कर देता है और जैसे पतझड़ के बाद आने वाली पौधों की हरियाली पूरे परिवेश को सराबोर कर देती है, उसी प्रकार से उनकी पुत्री भी उनके मन में हरियाली की छटा बिखेरती है। कवित्री कहती हैं, यह नीरस दिल की सुधा की धार के समान है, अर्थात उनकी पुत्री अमृत वर्षा करने वाली है। जिस प्रकार से अपनी तपस्या में मगन तपस्वी को संसार की किसी बातों से कोई अर्थ नहीं मिलता, उसी प्रकार यह नीरस हृदय की अमृत वर्षा करने वाली उनकी पुत्री है। जिन नेत्रों की रोशनी नष्ट हो चुकी है, उन नेत्रों को यदि रोशनी मिल जाए तो जो असीम सुख अनुभव होता है, यह मेरी पुत्री वही सच्ची लगन प्रदान करने वाली मनस्वी की तपस्या के समान है। बीते हुए बालपन की यह क्रीड़ापूर्ण वाटिका है, वही मचलना वही किलकना हंसती हुई नाटिका है। प्रस्तुत पंक्तियों में कविता अपने बचपन को याद करती हुई अपनी बेटी के रूप में देखती हैं कि मेरी बेटी की यह बालपन मुझे अपने क्रीड़ापूर्ण वाटिका की याद दिलाती है। वही उसका मचलना, वही उसका बात बात पर नाराज़ हो जाना, और जब वो देखती है हंस करके मुझे तो नृत्य करती हुई मुद्रा वो मुझे याद आती है। कई प्रकार की मुख आकृतियाँ और अलग अलग भाव भंगिमाओं से विशेष तौर पर माता का ध्यान आकर्षित करने की कोशिश बालिका को माता के हृदय से जोड़ती है। कवित्री अपनी पुत्री की इस प्रकार की क्रीड़ाओं को देखकर अपने बचपन की भूली बिसरी यादों में गोते लगाने लगती हैं।
मेरा मंदिर मेरी मस्जिद, काबा काशी यह मेरी, पूजा पाठ ध्यान जप तप है घट घट वासी यह मेरी। कवित्री कहती हैं कि मेरी पुत्री मेरे लिए मंदिर, मस्जिद, काबा और काशी ही है। कहने का अभिप्राय यह है, मनुष्य भगवान की तलाश में पूजा स्थलों और तीर्थ स्थानों की ओर जाता है। पूजा पाठ, ध्यान, जप तप आदि के माध्यम से मनुष्य आध्यात्मिक अनुभूति और ईश्वर को प्राप्त करने की इच्छा रखता है। लेकिन मुझे वही सुख मेरी बेटी के देखने भर से मिल जाता है। अपनी पुत्री को पाकर कवित्री को ऐसी सुखद अनुभूति होती है जो ईश्वर को प्राप्त कर लेने के बाद होती है। कृष्णचंद्र की क्रीड़ाओं को अपने आँगन में देखो, कौशल्या के मातृमोद को अपने ही मन में देखो। कवित्री का कहना है कि श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का आनंद अपनी संतान के बाल सुलभ क्रीड़ाओं से माँ को अपने आँगन में ही देखने को मिल जाता है। इसी तरह माँ कौशल्या की ममता की मिठास को भी आप अपने मन में महसूस कर सकते हैं। अपनी संतान की बाल सुलभ चंचलता, शरारत और भाव भंगिमाओं को देखकर माता का हृदय हर्षित हो उठता है। वह प्रेम, ममता और वात्सल्य भाव से भर उठती है। बच्चों का मन अत्यंत कोमल होता है, जिसमें राग, द्वेष या छल प्रपंच के लिए कोई स्थान नहीं होता। यदि ममता के भाव को समझना है तो आप माता के हृदय से ही उनका परिचय पूछ सकते हैं। माता के हृदय में अपनी संतान के प्रति असीम स्नेह होता है। सुभद्रा जी अपनी पुत्री के रूप में अपनी ममता को प्रदर्शित करती हैं। प्रभु ईसा की क्षमाशीलता, नबी मोहम्मद का विश्वास, जीव दया जिनवर गौतम की, आओ देखो इसके पास। सुभद्रा जी कहती हैं, ईसा मसीह की तरह क्षमाशीलता, नबी मोहम्मद जी का विश्वास, महावीर की जीवों पर दया करना और गौतम बुद्ध की असीम स्नेह भावना यदि देखनी है तो यहाँ माँ के हृदय से देखिए। आगे कहती हैं, परिचय पूछ रहे हो मुझसे, कैसे परिचय दूँ इसका, वही जान सकता है इसको, माता का दिल है जिसका। अंतिम पंक्तियों में कवित्री कहती हैं, आप मुझसे मेरी बेटी के बारे में परिचय पूछ रहे हैं, मैं इसका परिचय आपको कैसे दूँ? इसे तो वही जान सकता है जो माता का हृदय रखता है। अर्थात माता की तरह अपनी संतान के प्रति कोमल भावनाओं को धारण करता है, वही इस हृदय की भावनाओं को समझ सकता है।
अंत में सुभद्रा जी ने अपनी पुत्री के प्रति अपनी मनोगत भावनाओं को अभिव्यक्त किया है तथा जीवन का आधार बताते हुए अपनी ममता और भावुकता को प्रकट किया है। इस कविता के माध्यम से उन्होंने समाज को यह संदेश दिया है कि पुत्री भी जीवन में उतना ही महत्व रखती है जितना कि कोई पुत्र। माता के लिए अपनी संतान, चाहे वो पुत्र हो या पुत्री, कोई अंतर नहीं होता। यह कविता एक माँ की हृदयगत अनुभूतियों की सहज स्वाभाविक अभिव्यक्ति है। आइए अब देखते हैं पाठ में आए हुए कुछ कठिन शब्दों को। बालपन, बचपन, ज्योति, रोशनी, भृंग, भंवरा, नीरस, फीका या शोभाहीन। धन्यवाद।